बाजपा नेत और अभिनेतरी सुनाली फोगाड का सोमवार को 42 की उम्र में निधन हो गया दिल का दौरा पढ़ने से उनकी मौत हो गई सुनाली स्टाफ मेंबर के साथ गोवा गई हुई थी मौत के कुछ गंटों पहले ही उन्होंने अपने इंस्टेग्राम पर एक वीडियो पोस्ट किया था साथ ही साथ उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट की प्रोफाइल फोटो भी बदली थी सुनाली का जन्म 21 सितमबर 1989 में हुआ था उनका जन्म हर्याणा के फतेहाबाद में हुआ था सुनाली और संजय फोगाट की शादी 2006 में हुई थी उनकी बेटी का नाम यशोधरा है यशोधरा सुनाली की एक लौती बेटी है आपको बता दे मा के निधन के बाद यशोधरा एकदम अनात हो गई है 2016 में यशोधरा के पिता संजय फोगाट की रहस्ट में हालत में उनके फार्म हाउस पर मौत हो गई थी 2020 में जब सुनाली ने बिग बॉस के 14 वे सीजन में बतोर कंटेस्टेंट एंट्री ली थी तब उनकी परसनल लाइफ खूप चर्चे में रही थी वे अपनी बेटी को छोड़ कर शोव में आई थी हाला कि फैमिली स्पेशल के एक एपिसोड में यशोधरा ने एंट्री ली थी और मा के साथ उनकी जबरदस्ट बॉंडिंग देखने को मिली थी शोव से वापस आने के बाद यशोधरा ने कहा जब मा ने बिग बॉस 14 में आने का फैसला लिया तो मैं बहुत खुश थी बिग बॉस में मेरी मा काफी अच्छा खेल रही है इस बादचीत में यशोधरा ने बताये कि जब उनकी मा बिग बॉस में आ रही थी तब वे उनके दूर जाने के लिए मांसिक रूप से त्यार थी क्योंकि वे हॉस्टल में रह रही थी बता दे जब सुनाली फोगाट बिग बॉस से बाहर आई थी तब उन्होंने अपनी और बेटी की परसनल लाइफ पर बात की थी सुनाली ने कहा था कि उनकी बेटी राजनेती में नहीं आना चाहती लेकिन जल्दी एक्टिंग डेब्यू जरूर करेगी आपको बता दे सुनाली फोगाट की बेटी की एशोधरा फिलाल 11 वी कक्षा की स्टूडेंट है और पढ़ाई के साथ-साथ अपने आक्टिंग करियर पर भी फोकस कर रही है उनके सोशल मीडिया प्रोफाइल देखें तो उन्होंने खुद को वहाँ एक्टरस बताया हुआ है बता दे कि सुनाली राजनेता के साथ-साथ एक्टरस भी थी सुनाली ने सीरियल एक मा जो लागों के लिए बनी अम्मा और हर्याणवी फिल्म छोरियां छोरों से कम नहीं होती में काम किया है बिरो रिपोर्ट इंडिया आहेद